महरास्ट में उद्दफ ठाकरे की सेना के खिलाफ भारतिये जनतापाटी ने मिशन लोटस को अंजाम दिया मिशन लोटस पूरी तरह से काम्याब हुआ महरास्ट में बीजेपी की सरकार एक बार फिर से सत्ता में आई है और इन सब के बार नितिन गटकरी का नाम है जो लगातार सुर्खियां बटो रहा है आपको बता दें नितिन गटकरी को लेकर बीजेपी ने जिस तरह से बड़ा फैसला लिया जिस तरह से नितिन गटकरी को चनाफ समीती से बाहर किया उसे लेकर उनके डिमोशन पर चर्चे हो रहे हैं और यहां केंद्रिये सड़क परिवहन और राज मार्ग मंत्री नितिन सड़क सुरक्षा मिशन का समर्थन अमिताब बच्चन से मांगा है भारत में प्रतिवर्ष लगभग 80,000 लोग सड़क दुरगटना में मारे जाते हैं जो पूरी दुनिया में होने वाली कुल मृत्यों का 13 प्रतीशत है सड़क दुरगटना के ज्यादतर मामले या तो इन्ही सब को लेकर नितिन गटकरी मेगा स्टार अमिताब बच्चन से मुलाकात करने पहुंचे हैं आपको बता दे बीते कई सालों से अमिताब बच्चन कई सामाजिक मुद्दों से जुड़े हैं प्लस पोलियो अभियान बालिकाओं की सिक्षा स्वच भारत अभियान इसकी अलावा सोनी टीवे पर प्रसारित होने वाले टीवी शोक एबीसी की वो शूटिंग में बिजी है सरकार की कई अभियानों से अमिताब बच्चन का चहरा जुड़ा रहा है कोरोना काल में भी अमिताब बच्चन की आवास थी जो आपने लगातार सुनी होगी मास्क पहनने को लेकर वो लगातार लोगों को जागरुप करते रहे और अब नितन गटकरी चाहते हैं कि अमिताब बच्चन सडक सुरक्षा नियमों को लेकर देश की जनता को करें नेक्स्ट नाइन न्यूस्रूम की रिपोर्ट